नमस्कार जी केपिटल में आपका स्वागत है आज है तीन जून और आप लोगों के लिए एक नई वीडियो आज बात करेंगे PSU सेक्टर की दूसरी दिगज बैंक बैंक और बरोदा में आज आई 6% से अधिक तेजी और उसमें आगे आने वाले टार्गेट प्राइस के बाड़े में तो बने रही है वीडियो में अंतक अगर आज के रिटर्ण के स्थिति को देखें तो यहां देखेंगे कि आज कमपणी ने अपने निवेस्कों को 2.49% की पोजटिव रिटर्ण दिया है और एक समय ऐसा था जब इसमें 6% के आसपास की तेजी देखी जा रही थी अब एक वीक की बात करें तो एक वीक में इसने अपने निवेस्कों को 13.74% का रिटर्ण दिया है और अगर एक महीने की बात करें तो इसने अपने निवेस्कों का 11.62% का नुक्सान किया है अगर एक एर की बात करें तो एर में देखेंगे कि इसने अपने निवेस्कों के पैसे लगभग 67.19, 67.19% का निगेटिव ग्रोथ कर दिया है, अब इसके अगर पियर कमपनियों की बात करें, तो पियर कमपनियों में सबसे पहले State Bank of India है, जिसने एक साल के अंदर 52% का निगेटिव ग्रोथ दिया है, और IDBI Bank ने लगभग 23% का निगेटिव रिटर्न दिया ह वहीं पंजाब National Bank ने 64% का निगेटिव रिटर्न दिया है, और केनड़ा Bank ने लगभग 66%, 66% का निगेटिव रिटर्न दिया है, इंडियों नोबरसिज बैंक की बात करें, तो इसने अपने निवेशकों के पैसे लगभग 34% निगेटिव ग्रोथ किया है, तो फ्रेंड्स ये रही इस company के साथ अन्य इसके जो छेतर की company हैं उनके एक साल के return की तुल्ला अब इसके बाद इसके कारोबार की इस्तिती को देख लेते हैं NSE की website पर तो यहां देखेंगे कि इसकी जो opening होती है सुबा हो 42.90 पैसे से और यह high बनाता है 45.10 पैसे का जिस समय लगभग 6% के आसपास तेजी दिखा रहा था उसके बाद इसमें मुनाफ़ा वसुली होती है और फिर 2.26% के आसपास की तेजी के साथ closing देता है 43.15 पैसे पे अब friends इसके अगर traded volume की बाद करें तो यहां बहुत चीजें और भी असपस्ट होती है तो आप यहां देखेंगे कि बहुत 9,5335 सेर्स की तो friends यहां एक चीज गौर करने वाली बात है पूरी order book और traded volume और delivery की position को देखकर कि कहीं न कहीं इसमें मुनाफ़ा वसुली भी हो रहा है जिन लोगों ने 36-37 रुपे के लेबल पे इसमें बाइंग किया है उन्हें 20% का मुनाफ़ा हो रहा है तो वो लोग य दूसरी बात कि इसमें important बात है कि delivery कम है तो कहीं न कहीं इसको जो भी buy कर रहा है उसको trading के purpose से buy कर रहा है तो इस company के share के लिए यह एक negative aspect है और इसमें आने वाले दिनों में कमजोडी की जलक देखती है अब एक बार इसके option chain को देख लें तो चीजें और असपस्ट हो जाए प्रेक्टर के point of view को देख लें तो यहां देखेंगे कि 21,600 सेर्स की 43 रुपे के उपर fresh call राइडिंग है और cumulative open interest 1,99,800 सेर्स की है अब अगर इससे उपर की और बरते हैं 44 रुपे को देखें तो 44 रुपे के उपर 2,32,200 की fresh call राइडिंग है और cumulative open interest 3,94,200 की है अब उससे बढ़के अगर 45 रुपे की बात कर लें तो 45 रुपे पर एक huge fresh call राइडिंग हुई है 11,50,000 की और cumulative open interest 41,89,600 की आप समझ सकते हैं कि कितनी huge और कितनी बड़े जो है यहां पर call के contracts खड़े हैं जो अपने आप में 45 रुपे को एक average की height दे रहे हैं तो friends 45 रुपे निश्चित रुप से इसके लिए बहुत बड़ा challenge होने वाला है अब इसमें अगर put rider की position को देख लें तो 40 रुपे के level पर चलते हैं चालीस रुपे के level पर आप देखेंगे कि एक लाग्चोड अन्वे हजार चार सो कंट्रेक्स की fresh put riding हुई है और cumulative open interest है वो है पंदर लाख साथ हजार छे सो सेर्स की तो यहां एक अच्छी सपोर्ट दिख रही है अब इसके उपरी अस्तरों पर बात करें अगर अट दा मनी के प्राइस पे तो कोई खास सपोर्ट नहीं दिख रहा है जो fresh put riding हुई है वो है 64,800 सेर्स की और cumulative open interest भी 64,800 सेर्स का ही है इसका मतलब जो आज fresh put riding हुई है वो ही cumulative open interest में count हो रही है तो friends अब इसे एक conclude किया जाए conclude करने के लिए इस company के share price के लिए 43 रुपय के ऊपर हर एक मुकाम बहुत बढ़ा challenge रहने वाला है लेकिन 40 रुपया इसके लिए एक जबरदस्त support हो करके भी निकल रहा है अब इसके price moment को अगर chart पे देख लिया जाए तो चीज़ें और clear होंगी तो यहाँ दो बातें बहुत के संकेत दे रहे हैं आने वाले दिनों में और जो इसकी MSCD है वह भी एक bullish crossover जो बना था उसमें और तेजी के संकेत हैं तो ओभर और ले निकल के आ रहा है कि price में तेजी बनी रहेगी तो friends इसको अब conclude किया जाए अगर तो यहाँ देखेंगे कि 40 रुपया इसका निचला अस की EMA जो 48 की है तो friends अगर इसने 45 रुपय के challenge को पार कर लिया तो फिर उसके बाद इसको 50 डेज की EMA है 49 रुपीज को touch करने में कोई दिकत नहीं है क्योंकि 45 के बाद इसमें resistance कम है तो इन सारी चीजों को देख करके आप एक बार analysis करेंगे और उन सारी चीजों को समझेंगे Stock अच्छा है सरकार की PSV कमपणी है ये मेरी तरब से है लेकिन निवेश संबंदी कोई भी नेड़ने ले तो उसके पहले आप अपने एक study कर ले एक research कर ले इसके बाद ही इसमें आप निवेश करें तो friends वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो like, share, subscribe करें और bell icon button प्र